नमस्कार मित्रों, आज मैं Savitri और satyavan की कहानी लेकर उपस्थित हुई हूँ। सावित्री श्री अरविंद का महाकाव्य है। सावित्री का कथानक महाभारत में 18 श्लोकों में दिया गया है। सावित्री ईश्वरीय कृपा की प्रतीक है जो कि satyavan रूपी जीव को ईश्वर तक पहुँचाने के लिए अवतरित होती है। सावित्री शब्द सवित्र से बना है, इसमें सुधातु है जिसका अर्थ है उत्पन्न करना। सोम शब्द भी सुधातु से बना है जिसका अर्थ है उत्साहवर्धक, प्रेम अथवा आत्मिक आनंद। इस प्रकार सवित्र का अर्थ है सर्जक, सृष्टि को उत्पन्न करने वाला। इस प्रकार सावित्री का अर्थ होगा सविता की पुत्री अथवा दैवी सर्जन, सर्जक की शक्ति। satyavan का अर्थ है जिसके पास सत्य है अथवा जो सत्य पाना चाहता है। इस काव्य में सावित्री के पिता अश्वपति को जीवन स्वामी माना गया है। अश्व जीवन शक्ति का द्योतक है, अतः अश्वपति का अर्थ जीवन का स्वामी ही हो सकता है। satyavan और सावित्री का वृतांत मृत्यु को जीतने वाले दाम्पत्य प्रेम की एक कहानी के रूप में महाभारत में वर्णित है। सावित्री राजा अश्वपति की पुत्री थी, जिसे राजा ने बहुत कठिन तपस्या करने के उपरांत देवी सावित्री की कृपा से प्राप्त किया था। इसीलिए राजा ने उसका नाम सावित्री रखा था। सावित्री बहुत रूपवान व गुणवान थी, लेकिन उसके अनुरूप योग्य वर न मिलने के कारण सावित्री के पिता दुखी रहा करते थे। इसीलिए उन्होंने अपनी कन्या को स्वयं अपना वर तलाशने के लिए भेजा। सावित्री अपनी वर की खोज पर निकल पड़ी। इसके लिए उसे अनेकों देशों में जाना पड़ा। जैसे ही वह आगे बढ़ी, बहुत से दृश्य नदियाँ और मैदान उसके रास्ते में आए और वे सब उसकी स्मृति में जागृत हुए। रास्ते में उसे बहुत से मनुष्य ऐसे मिले जिनको उसने अपने साथियों के रूप में पहचाना। सावित्री को अनुभव हुआ कि कुछ परिवर्तन अवश्य होने वाला है। उस स्थान पर बहुत से पर्वत अपना सिर उठाए आकाश पर आक्रमण कर रहे थे और पृथ्वी उनके चरणों पर लेटी हुई थी। हंस, मोर और सुग्गे वृक्षों पर मणियों के समान जड़े हुए थे। प्रकृति में किसी प्रकार का भेद नहीं था। इसी प्रकार के स्थल पर समय के दुखद मार्ग पर एक अजनबी आता है। मृत्यु और भाग्य के जुए के नीचे एक अमर आत्मा जुती हुई थी। इस प्रकार अरण्य में सावित्री को प्रेम प्राप्त हुआ।
अरण्य यानी जंगल। Savitri और satyavan का मिलन कोई आकस्मिक घटना नहीं थी, वह अनेक जन्मों से चली आई परंपरा का अंत था। उनका मिलन एक नवीन युग का प्रारंभ था। पृथ्वी पर एक नवीन सृष्टि थी। यद्यपि Savitri और satyavan एकाएक मिले थे, किंतु उन्हें पूर्व जन्म के संबंध का भान हो गया। पहले satyavan ने Savitri का नाम पूछा और उससे रथ में से उतरने को कहा। उसे इस प्रकार संबोधन किया, स्वर्णमयी महिला के रूप में गढ़ी हुई सूर्य की प्रभा को मैं समझता हूँ कि तुम केवल पार्थिव नहीं हो। पार्थिव रूप के पीछे मैंने दैवी शक्तियों को देखा है। वन देवियों को पत्तों के पीछे से झांकते देखा है। तुम भी उनमें से एक हो सकती हो। यदि तुम मानवीय प्रेम का अनुभव कर सकती हो, हमारे पृथ्वी को प्रेम कर सकती हो, हमारी तरह थकान का अनुभव करती हो और पार्थिव अन्न खा सकती हो तो नीचे उतरो, हमारी कुटिया में पधारो। Savitri कुछ देर के लिए रुकी, अपना नाम बताया और satyavan का नाम पूछा। यह भी जानना चाहा कि राजभवन के बदले कुटिया में क्यों रह रहा है। satyavan ने अपने पिता का राज छिन जाने और अंधेपन का हाल बताया। यह भी कहा कि मैं मौनों के बीच में भी मैं सुखी हूँ। मैं प्रकृति के राज्य में रहा हूँ, जो कि दूसरों राज्यों से कहीं अच्छा है। satyavan Savitri को अपनी कुटिया में ले गया, जो कि उसके भविष्य का संसार था। उसने वहाँ देखा कि किस प्रकार satyavan का जीवन घास फूस की कुटिया से ढका हुआ है। यही उसके हृदय का भविष्य घर था। तब Savitri ने कहा कि मेरा शरीर पिता के घर जाकर वापस आएगा, किंतु मेरा हृदय यहीं रहेगा। और वह अपने रथ पर चढ़कर मद्र देश को प्रस्थान कर गई। नारद के गायन के समय Savitri पहुँच गई। अश्वपति ने नारद से प्रार्थना की कि आप ऐसा आशीर्वाद दीजिए जिससे Savitri का आनंद कायम रहे और दुख अपना स्वर न उठा सके। नारद ने कोई उत्तर नहीं दिया और चुपचाप बैठे रहे। बाद में विषय बदलकर पूछा, Savitri किस महान कार्य के लिए गई हुई थी? अश्वपति ने उत्तर दिया, वह अपने स्वामी को खोजने गई हुई थी। तब नारद ने Savitri से पूछा, हे राजकुमारी, आनंद से पूर्ण पृथ्वी पर राजा के समान वह कौन पुरुष है जिसे तुमने चुना है? Savitri ने उत्तर दिया, द्युमत्सेन का पुत्र satyavan है। अरण्य के एकांत छोर पर वे मुझे मिले और मैंने उन्हें वरण कर लिया।
तब आखिर नारद बोले, उन्होंने भाग्य माता के हृदय को छेदते हुए भाग्य को प्रकट किया है। Savitri ने satyavan को चुना है, यह बहुत सुंदर है। उसका व्यक्तित्व प्रकृति की गति का अग्रभाग है। उसमें आत्मा और प्रकृति दोनों का संतुलन है। उसमें अमरों की अभिप्सा मौजूद है। वह जीवन के प्रस्तरों से बना हुआ देवता है, किंतु भाग्य का विधान भी अटल है। उसके लिए बारह महीनों के उड़ते हुए पंख दिए गए हैं। आज के दिन ही satyavan की मृत्यु होगी। तब रानी ने कहा, जाओ बेटी, एक बार और चुनाव करो। Savitri ने बड़ी शांति किंतु दृढ़तापूर्वक कहा, एक बार मैंने चुनाव कर लिया, अब दूसरी बार नहीं करूँगी। जैसे एक बार सत्य घोषित करने के बाद सदा रहता है और काल की स्मृति में सदा गूंजता है, उसी प्रकार मेरे हृदय ने satyavan के प्रति अपने विश्वास पर मुहर लगा दी है। इस मुद्रा को न तो भाग्य, न मृत्यु और न काल तोड़ सकता है। भाग्य का नियम बदल सकता है, किंतु मेरी आत्मा की इच्छा नहीं। नारद जी कहते हैं, यह सत्य है कि satyavan की मृत्यु हो जाएगी, किंतु मृत्यु ही तो सबका अंत नहीं है। Savitri एक विशेष निर्मात्री है। फिर उन्होंने रानी से कहा कि Savitri के निश्चय के आगे मत जाओ और न उसे साधारण रूप से समझो। वह तो मनुष्य की भावनाओं से परे है, इसीलिए उसे ईश्वर पर छोड़ देना चाहिए। इतना कहकर नारद चले गए। नारद के शब्दों ने satyavan के साप को निश्चित बताया था और Savitri के चुनाव का समर्थन किया था। एक ओर भाग्य और दूसरी ओर Savitri का निश्चय। संसार भाग्य का विरोध नहीं करता। Savitri ने जो कुछ चुना था वह सब पूरा हो रहा था। एक बार फिर उसने अपने देश मद्र को छोड़कर साल्व देश की ओर प्रयाण किया। Savitri ने बिल्कुल नया जीवन प्रारंभ किया। satyavan के साथ जो आनंद मिला उसे बहुमूल्य समझा, क्योंकि वह मृत्यु के अधिक समीप था। आश्रम उसे स्वर्ग समान लगा, मानो सब कुछ मुस्कुरा रहा हो। जब कभी satyavan अकेला ही वन में जाता तब भी Savitri समझती कि वह उसके साथ ही है। इस प्रकार एक वर्ष अंत होने को आया। Savitri ने अपने सोते हुए पति की ओर देखा और उसे लगा कि अब ये थोड़े ही समय के मेहमान हैं।
उसके मन में एक वर्ष की स्मृतियाँ क्रमशः आई और भूतकाल में लुप्त हो गई। वह हिम्मत करके उठी और satyavan द्वारा पत्थर पर चित्रित की हुई देवी को नमन किया। इसके बाद वह शांत भाव से satyavan की माता के पास गई और उसने इस भाव से सारी बातें कहीं जिससे उसे आने वाले दुख का अनुभव न हो। उसने कहा, मैं एक वर्ष तक हरे भरे वन की इस कुटिया में satyavan के साथ रही, किंतु वन की अंतरात्मा में प्रवेश नहीं किया। मेरे मन में यह प्रबल भावना बनी रही कि मैं satyavan के साथ बन जाऊं। अब मुझे इसकी अनुमति दीजिए। रानी ने कहा, जैसी तुम्हारी इच्छा। तब Savitri सत्यवान के हाथ में हाथ मिलाकर वन की विशाल शांति और सौंदर्य में प्रवेश करती है। satyavan भी Savitri के साथ रहने से हर्षित होता है। उसने Savitri को वन का सारा वैभव बताया। satyavan ने जो कुछ कहा उसकी ओर ध्यान न देकर वह तो जीवन के बदले मृत्यु की बात सोच रही थी। उसका हृदय यही सोच रहा था कि मृत्यु का भयंकर देवता यही कहीं छिपा हुआ होगा। अब satyavan लकड़ी काटने का काम समाप्त करने की सोचता है, जिसके बाद वह स्वतंत्रता पूर्वक Savitri के साथ घूम सके। Savitri चुपचाप satyavan की ओर देखती रही। उसके जीवन में कुछ मिनट ही बाकी थे, किंतु satyavan उससे अपरिचित रहने के कारण मजे से कुल्हाड़ी चला रहा था। तभी satyavan को अचानक शरीर में भयंकर दर्द का अनुभव हुआ। कुछ देर उसे आराम सा लगा, किंतु यमराज रूपी जंगल काटने वाला अपनी कुल्हाड़ी बराबर चला रहा था। उसने Savitri को पुकारा। Savitri तुरंत उससे लिपट गई। उसने कहा, मेरे सिर और हृदय में ऐसा दर्द मालूम हो रहा है जैसा इस वृक्ष को मेरे काटने पर अनुभव हुआ होगा। मुझे अपनी गोदी में सिर रखने दो और अपने कोमल हाथों से दुर्भाग्य से मेरी रक्षा करो। शायद तुम्हारे स्पर्श से मृत्यु टल जाए। तब Savitri उस कटे हुए वृक्ष को छोड़कर दूसरे वृक्ष के नीचे बैठ गई और satyavan के सिर व शरीर को अपने हाथों से सहलाने लगी। किंतु उसे दुख या भय का अनुभव नहीं हुआ, बल्कि एक शांति उस पर छा गई। अब satyavan के शरीर का रंग फीका पड़ने लगा। जीवन का प्रकाश समाप्त होने के पहले वह चिल्ला उठा, Savitri Savitri, सदा के लिए विदा होने के पहले तुम मेरा चुंबन तो ले लो।
और चुंबन लेते लेते satyavan चल बसा। उसने समझ लिया कि प्रत्यक्ष यमराज उपस्थित हैं। satyavan उसके आलिंगन से छूट गया। satyavan के शव को नीचे रखकर वह यमराज का सामना करने को उठी। मानो वह अपना पिछला अधूरा काम पूरा करने के लिए यमराज के सामने आई। मृत्यु का देवता अपलक उनकी ओर देखता रहा। एक महिला और एक विश्वव्यापी देव एक दूसरे के विरुद्ध खड़े थे। तब एक उदास और भयंकर आवाज़ उठी। उसने कहा, हे प्रकृति की दासी, अपने प्रेम मय प्रभाव को ढीला करो और उसे छोड़ दो। रो धोकर इसे भूल जाओ। अकेली पृथ्वी पर एकाकी जीवन बिताने के लिए लौट जाओ। किंतु Savitri हिली डुली नहीं। तब वह फिर बोला, तुम भी satyavan के समान अभी सप्त प्राणी हो। Savitri ने अपने हृदय के बल को बटोरा और वह सामना करने के लिए खड़ी हो गई। तब यम झुका और उसने पृथ्वी को छुआ। Savitri ने देखा कि उस मृत शरीर को छोड़कर एक दूसरा प्रकाशवान satyavan बाहर निकल रहा है। वह यम और Savitri के बीच खड़ा हो गया। वह एक अंधे के समान आज्ञा सुनने के लिए तैयार था। तीनों शांत भाव से खड़े थे। तब पथ पर चलने की प्रेरणा हुई और satyavan आगे चल पड़ा, उसके पीछे यमराज और उसके पीछे Savitri. परलोक की भयंकर निस्तब्धता में अनुगमन कर रही थी। ऐसा लग रहा था कि satyavan और यम आगे निकल जाएँगे। तब उसकी आत्मा शरीर के घोंसले से निकलकर एक बाज के समान satyavan की ओर उड़ी। नई दुनिया में केवल तीन यात्री ही चल रहे थे। तब वे एक गहरी रेखा पर पहुँचे और satyavan ने Savitri की ओर देखा। तब यमराज कर्कश स्वर में चिल्ला उठे, हे मृत्यु, अपनी जाति में लौट जाओ। यमराज के घर में साथ चलने की इच्छा मत करो। जहाँ काल स्वयं मर जाता है, वहाँ तुम्हारी सांस कैसे जी सकती है? तुम्हारा प्रेम केवल मानसिक है, स्वर्गिक शक्ति नहीं। किंतु Savitri ने कोई उत्तर नहीं दिया। उसकी नत आत्मा अपनी इच्छा शक्ति में अडिग रही। अग्नि की ज्वाला के समान वह ऊपर चली गई। वे रात्रि के भयंकर किनारे खड़े थे। Savitri उसमें खो सी गई। उसे कोई रास्ता या लक्ष्य नहीं दिख रहा था। न वहाँ मृत्यु थी, न वहाँ satyavan. satyavan और उसके बीच एक खाई सी थी। वह घंटों चलती रही, जीवन के मृत शरीरों पर चलती रही, किंतु मृत्यु के बीच में भी Savitri जीती रही।
फिर एक धुंधली स्मृति जागृत हुई। रात्रि के अंधकार में भी वह प्रकाश बढ़ने लगा। सावित्री की आत्मा जागी और उसने satyavan को भी एक ज्वलंत छाया के रूप में देखा। सावित्री की आत्मा जागी और उसने satyavan को भी एक ज्वलंत छाया के रूप में देखा। तब मृत्यु ने पुकारा, यह शाश्वत रात्रि का घर है। जीवन का सारी इच्छाएँ यहाँ दफना दी जाती है। सावित्री ने कोई उत्तर नहीं दिया। वह जानती थी कि मैं जन्म मृत्यु के परे हूँ। यम ने उसकी ओर देखकर कहा, तुमने शून्यता को पार कर लिया है, इसीलिए तुमने विजय पा ली है। satyavan के बिना भी तुम रह सकती हो। आखिरकार तुम सनातन देवी से क्या चाहती हो? बस जीवन के स्वप्न को लंबा करना या और कुछ? मनुष्य एक विचार करती हुई मिट्टी का चमत्कार ही तो है। ईश्वर और स्वर्ग सब उसकी कल्पना है। मनुष्य का मन ही इन सब की कल्पना करता है। इसीलिए तुम पृथ्वी पर लौटकर साधारण जीवन बिताओ। satyavan को लौटाने की आशा छोड़ दो। तुम्हारे जीवन के आघात को मिटाने के लिए बहुत से वरदान दे सकता हूँ। तब सावित्री बोली, हे मृत्यु के विशाल चेहरे, मैं तुम्हारे प्रति सिर नहीं झुका सकती, मैं अमर हूँ, इसीलिए चलती जाऊँगी। कमजोरों के समान मैं छोटे मोटे वरदान नहीं चाहती, मैं तो देवताओं के समान युद्ध करूँगी। मैं वही चाहती हूँ जो जीवन भर satyavan चाहता रहा, किंतु प्राप्त नहीं कर सका। यम उपेक्षा के साथ कुछ झुके और बोले, मैं उसके पिता का राज्य, शक्ति और मित्र सब कुछ देने को तैयार हूँ। मैं उसकी आँखें भी दे दूँगा। अब तुम अपने छोटे से लोक में वापस जाओ। सावित्री ने कहा, मैं तुम्हारी बराबरी की आत्मा हूँ। मैं मृत्यु रूप में भी अमर हूँ। मेरी आत्मा अपनी जीवित ज्योति से नियम और भाग्य दोनों का सामना कर सकती है। अपनी इच्छा पूर्ति के लिए मुझे satyavan की आत्मा वापस दे दो। मैं उसके साथ सनातन माता का भार वहन करूँगी। यम ने सावित्री से कहा कि मेरे नियमों को अतिक्रमण करने की अपनी शक्ति का प्रदर्शन करो। पर सावित्री ने कहा कि वह ऐसे ही सुखों को पाना चाहती है जो उसमें और satyavan में समान हो। किंतु यम ने कहा कि यदि तुम अपने लिए कोई वस्तु मांगो तो मैं दे सकता हूँ, किंतु satyavan को जिलाना नियमों के विरुद्ध है। किंतु सावित्री ने आग्रह किया कि मैं satyavan के सिवा और कुछ नहीं चाहती। तब यम ने वचन दिया, अच्छी बात है, मैं वह सब देने को तैयार हूँ जो जीवित अवस्था में satyavan तुम्हारे लिए चाहता रहा हो। किंतु Savitri ने वह सब लेने से इनकार कर दिया और पृथ्वी पर लौटने को भी तैयार नहीं हुई। तब यमराज ने कहा, क्या तुम समझती हो कि सारे सुख एक ही मनुष्य में केंद्रित है? मनुष्य जीवन के दुखों को बहुत जल्दी भूल जाता है और उसका प्रेम भी अनंत समुद्र की तरंगों के समान बदल जाता है। तब यमराज ने कहा, क्या तुम समझती हो कि सारे सुख एक ही मनुष्य में केंद्रित है? मनुष्य जीवन के दुखों को बहुत जल्दी भूल जाता है और उसका प्रेम भी अनंत समुद्र की तरंगों के समान बदल जाता है। यम ने कहा, एक बार पृथ्वी पर लौट कर तो देखो, तुम दूसरे मनुष्यों को भी satyavan के समान प्रेमी पाओगी। Savitri ने कहा, मैंने और satyavan ने सनातन काल से एक दूसरे को प्यार किया है। देवताओं के सारे रहस्य मुझे ज्ञात है। तुम मुझे धोखा नहीं दे सकते। जीवन और मृत्यु मेरी सनातन अग्नि के लिए ईंधन के समान है। मैं अपने उद्देश्यों को अवश्य प्राप्त करूँगी और satyavan को पाऊँगी। अब मृत्यु ने अपना अंतिम उत्तर दिया, यदि सत्य जीवन के परे है तो फिर सत्य और विश्व के बीच में कौन सा निर्माण हो सकता है? सत्य को कौन मनुष्य निकाल सकता है? क्या तुम में वह शक्ति मौजूद है? क्या तुम काल और मृत्यु को जीत सकती हो? यदि ज्ञान संसार में परिवर्तन करने के लिए शक्ति उत्पन्न नहीं कर सकता, यदि शक्ति सत्य और प्रकाश नहीं दे सकती, तो तुम अपनी उस शक्ति को प्रकट करो, अपनी आत्मा की शक्ति का उद्घाटन करो, तब मैं satyavan तुम्हें वापस दूँगा। और यदि तुम सर्वोच्च माता हो तो अपना मुख मुझे दिखलाओ, जिसमें मृत्यु आँख में आँख मिला सके, तब तुम्हारा पति जीवित हो सकता है और पृथ्वी अपने को ईश्वर के समीप समझ सकती है। Savitri मृत्यु की ओर देखती रही, किंतु कुछ बोली नहीं। उसमें एक शक्तिशाली परिवर्तन हुआ। मृत्यु अब भी Savitri की आज्ञा मानने को तैयार नहीं था। अब उसका आकार अंधकार समुद्र के समान बढ़ने लगा। तब अचानक एक अजेय शक्ति के दबाव से यम का सिर और उसकी छाती दबने लगी। उसने अपनी शक्ति बहुत ढकेली, किंतु प्रकाश ने उसे निगल लिया। अंत में उसकी छाया शून्य में लिप्त हो गई तथा Savitri और satyavan अकेले रह गए।
Savitri ने देखा कि एक ही सर्वव्यापक तत्व विश्व में काम कर रहा है। अभी जो यम और रात्रि दिख रहे थे, वे मधुरता में बदल गए। उनका विशाल काया रूप भी परिवर्तन हो गया। अंत में ईश्वर ने कहा, Savitri, तुम ही तो वह शक्ति हो जिससे मैंने विश्व का निर्माण किया, पर तुम विश्व योजना और काल की मंद गति को जानती हो। आत्मा को इस अज्ञान विश्व की ओर मत ले जाओ। यदि तुम मनुष्य और पृथ्वी को आध्यात्मिक उच्चता तक ले जाना चाहती हो तो तुम्हें ईश्वर, मनुष्य और विश्व के सत्य की खोज करनी होगी। जाओ, उस कालहीन तत्व की ओर आरोहण करो। नियति के चढ़ाव उतार को अपनी इच्छा शक्ति की मुद्रा में अंकित करो। अब Savitri ने अपने आप को ऐसे वन में पाया जहाँ प्रकृति में आनंद ही आनंद भरा था। उसने satyavan के जीवित शरीर को स्पर्श किया। Savitri ने धीरे से कहा, सब कुछ बदल गया है, किंतु वह ज्यों का त्यों है। हमने ईश्वर के मुख के दर्शन कर लिए हैं, हम सर्वोपरि के समान बन गए हैं और इसका अर्थ हमने अपने मानवीय जीवन में समझा है, किंतु मानवीय प्रेम के आनंद में कुछ भी कमी नहीं हुई है, क्योंकि स्वर्ग का स्पर्श पृथ्वी को मिटाता नहीं, किंतु उसे परिपूर्ण कर किंतु उसे परिपूर्ण करता है। मैं वही Savitri हूँ, तुम्हारी इच्छाओं की रानी और दासी। और Savitri ने अपने दोनों हाथ satyavan के गले में डाल दिए। इसके बाद वे दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़े उस स्थान को छोड़कर अपने भवन की ओर चले। उन्होंने चारों ओर मनुष्य का कोलाहल सुना, अनेक प्रकार की आवाजें आने लगी। उन्होंने बहुत बड़ा जनसमूह देखा। सभी लोग हाथों में मसाले लिए हुए थे। उनमें बहुत से पुरोहित और योद्धा भी थे। आगे आगे राजा द्युमत्सेन अपनी नई आंखों से इधर उधर देखते हुए चल रहे थे। उनके बाजू में उत्सुकतापूर्ण मुख से रानी चल रही थी। उन्होंने पहले Savitri और satyavan को दुलारते हुए कहा, देवता हम लोगों पर प्रसन्न हो गए। आज मेरी दृष्टि और राज्य दोनों मिल गए, किंतु तुम दोनों कहाँ थे? किस भय ने तुम्हें भयंकर जंगल में रोक रखा था? फिर Savitri की ओर मुड़कर उन्होंने पूछा, Savitri, यह तुम्हारे योग्य नहीं था कि तुमने अपने पति को हमें नहीं लौटाया।
satyavan ने कहा, यह सब इसी का दोष है, यही सब की मूल है। दोपहर को मैं इधर घर छोड़कर दूर दूर के अनंत लोकों में विचरण करता रहा, किंतु तो भी मैं उस स्वर्णिम हाथों का बंदी बना रहा। एक पुरोहित और ऋषि तुरंत बोल उठे, कौन सा वह प्रकाश और कौन सी शक्ति है जो हमारे लिए सुख कर युग का द्वार खोलेगी? Savitri ने उत्तर दिया, प्रेम और एकता का अनुभव करना ही जीवन है। यही वह परम सत्य है जिसे मैं जानती व चाहती हूँ। ऐसे उदाहरणों से प्रोत्साहित होकर हमें आशा करनी चाहिए कि ये उग्रता पूर्ण प्रतिकूल निर्णय अंतिम एवं दृढ़ नहीं हो सकते और ये तय करेंगे कि Savitri के लिए रद्दी की टोकरी उपयुक्त स्थान नहीं है। जो द्वार सबके लिए बंद रहा है, लेकिन कुछ के लिए खुला हो सकता है। आत्मा का राज्य केवल मनुष्य की आंतरिक सत्ता में ही नहीं, बल्कि उसके जीवन और उसके कार्यों में भी स्थापित किया जा सकता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।